Hello students, welcome to Adroit Competitive Classes. Adroit Competitive Classes में आपका स्वागत है भाई, ठीक है। और आपको पता ही है कि हम लोगों का क्या है, हम लोगों का बैच चल रहा है SSC gd Mission Safalta batch, जिसमें हम पांचों टीचर्स आप लोगों के लिए बहुत बहुत मेहनत कर रहे हैं। तो मेक श्योर करो कि आप लोग भी हमारे साथ मेहनत करो, और जब दोनों मेहनत करेंगे, हम भी मेहनत करेंगे, आप लोग भी मेहनत करोगे, तभी आप लोगों की मेहनत जो है वो रंग लाएगी, ठीक है भाई। तो आज हमारा है डे 15 और इससे पहले 14 क्लासेस हमारी हो चुकी हैं और सारे बच्चे पूरे पीछे की 14 की 14 क्लासेस अपनी देख लेना, ठीक है भाई। अब जो लास्ट क्लास थी आप लोगों को पता ही होगा, जिन बच्चों डेली प्रेजेंट रहते हैं बच्चे उनको पता होगा, और जो नए हैं उनको मैं बता देती हूँ कि हम क्या कर रहे हैं। हम एक 60 डेज़ का आपका चला रहे हैं बैच, और इन 60 डेज़ में मैं आपको क्या कराऊंगी, इन 60 डेज़ में मैं आपको साइंस कराऊंगी। 60 डेज़ में मैं आपको क्या कराऊंगी, साइंस कराऊंगी, ठीक है। 60 डेज़ में मैं आपको साइंस कराऊंगी और 60 डेज़ में मेरा पढ़ाने का तरीका क्या रहेगा कि हम पढ़ेंगे content plus PYQ, content plus PYQ। तो देखो इससे बेस्ट पढ़ने का तरीका कुछ भी नहीं हो सकता कि आपको एक ही जगह पे कंटेंट भी मिल रहा है और आपको उसी जगह पे अपना PYQ भी मिल रहे हैं। तो पहले आप अपना कंटेंट कवर करो, कंटेंट कवर करके फिर साथ साथ अपना PYQ लगा लो। तो इससे बेस्ट पढ़ने का तरीका तो कुछ हो नहीं सकता भाई, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। हमने कल क्या किया था, हमने अपना BLOOD टॉपिक ख़त्म कर लिया था, BLOOD का कंटेंट हमने ख़त्म कर लिया है, BLOOD का कंटेंट हमारा ख़त्म हो गया था लास्ट क्लास में। और लास्ट क्लास में BLOOD के हमने कुछ क्वेश्चंस किए थे, चार पांच कुछ क्वेश्चंस किए थे, मुझे याद नहीं है कितने क्वेश्चंस किए थे, पर कुछ क्वेश्चंस किए थे। तो आगे हम अपने बचे हुए क्वेश्चंस को कंटिन्यू करेंगे आज, ठीक है। तो आगे हम बचे हुए क्वेश्चंस को आज कंटिन्यू करेंगे। हमारे जो BLOOD के बचे हुए क्वेश्चंस हैं उनको हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो देखो पहला क्वेश्चन है आपका आज का, crocodiles have dash heart chambers. जो मगरमच्छ होता है उसके पास कितने हृदय के कक्ष होते हैं। तो मैंने जहाँ पे आपको हार्ट चैम्बर के बारे में बताया था वहीं पे मैंने आपको एक्सेप्शन लिखवाया था। वहीं पे मैंने आपको क्या एक्सेप्शन लिखवाया था, मैंने आपको ये बताया था कि जो रेप्टाइल्स होते हैं, रेप्टाइल्स जो होते हैं, रेप्टाइल्स के हार्ट के चैम्बर कितने होते हैं, रेप्टाइल्स के हार्ट के चैम्बर होते हैं 3। लेकिन आपका एक रेप्टाइल ऐसा है, एक रेप्टाइल ऐसा है क्या, क्रोकोडाइल, कि क्रोकोडाइल के जो हार्ट है, क्रोकोडाइल का जो हार्ट है उसके चैम्बर कितने होते हैं, उसके चैम्बर होते हैं 4। उसके चैम्बर कितने होते हैं, 4। तो ये आपका क्या है, क्रोकोडाइल आपका एक्सेप्शन केस में आ जाता है, क्रोकोडाइल आपका एक्सेप्शन केस में आ जाता है, और ये एक्सेप्शन केस है इसीलिए ये पेपर में ज़्यादा पूछा जाता है। तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा, आंसर इज 4, मतलब option number B is the right answer. Clear है भाई, क्लियर है ना।
अब यहाँ पे मुझे आपको एक चीज और बतानी है और वो है कॉकरोच के बारे में। कॉकरोच के बारे में, अब कॉकरोच तो आप सब लोगों ने देखा ही होगा, सब लोगों ने अपने घर में कॉकरोच देखा होगा। तो ध्यान से देखो, हमारा जो कॉकरोच होता है उसके एक्चुअल में जो हार्ट के चैम्बर होते हैं वो कितने होते हैं? वो होते हैं तेरह। देखो तेरह कैसे होते हैं? तेरह ऐसे होते हैं कि देखो इसके ऐसे सेक्शंस बने होते हैं, ऐसे करके आपको ये सेक्शंस दिख रहे होंगे। एक मिनट मैं दूसरे कलर से शो करती हूँ, शायद आपको इस कलर से विजिबल नहीं होंगे क्योंकि कॉकरोच का रंग भी कुछ ऐसा ऐसा ही हो गया। तो देखो यहाँ पे देखो ऐसे करके कॉकरोच के कुछ हार्ट चैम्बर्स, ऐसे करके कॉकरोच के हार्ट चैम्बर्स होते हैं, ठीक है। ये इसके क्या है? ये इसके हार्ट चैम्बर्स हैं। और कॉकरोच के अंदर कितने हार्ट चैम्बर होते हैं? कॉकरोच के अंदर होते हैं तेरह चैम्बर, थर्टीन, तेरह चैम्बर। तो ये एक्चुअल में ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलर रूम है, एक्चुअल में कुछ ये है कि ये ऐसा डाइसेक्ट है कि जो कॉकरोच का हार्ट होता है वो ऐसे करके ना, ऐसे करके डाइसेक्ट सा है, मतलब वो तेरह भागों में ऐसे करके थोड़ा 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 आपके ऐसे करके बटा हुआ है। तो ऐसे करके कॉकरोच में जो है वो तेरह भाग है। तो कॉकरोच के हार्ट में कितने चैम्बर हुए? तेरह चैम्बर हुए, तेरह चैम्बर, थर्टीन चैम्बर। क्लियर है भाई? दोनों चीज़ें क्लियर हैं? तो दोनों ही एक्सेप्शन केस हैं। एक तो आपका बहुत ज़्यादा कॉकरोच पेपर में पूछा जाता है और एक आपका क्या पूछा जाता है, एक आपका क्रोकोडाइल पूछा जाता है। तो यहाँ से आपको दो चीज़ें याद रखनी है। क्या याद रखनी है कि जो क्रोकोडाइल होता है, क्रोकोडाइल जो होता है, मगरमच्छ जो होता है, उसमें हार्ट के चैम्बर कितने होते हैं? उसमें हार्ट के चैम्बर होते हैं चार। और जो आपका क्या होता है, कॉकरोच होता है, जो आपका कॉकरोच होता है उसमें हार्ट के चैम्बर कितने होते हैं? उसमें हार्ट के चैम्बर होते हैं तेरह। क्लियर है भाई? आगे बढ़ते हैं। ये देखो, ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है। A healthy individual has twelve to sixteen gram of haemoglobin in every dash of blood. आपको पता है हम हमारा खून जांच करवाने जाते हैं, हम लोग क्या करते हैं, हमारे यहाँ पे क्या लगता है, हमारे यहाँ पे लगता है, आप सब लोगों को पता होगा, ब्लड डोनेशन कैंप। हमारे यहाँ पे क्या लगता है, ब्लड डोनेशन कैंप लगता है, ब्लड डोनेशन कैंप लगता है। तो जब हमारे यहाँ पे ब्लड डोनेशन कैंप लगता है तो उस टाइम पे हम लोग क्या करते हैं, ब्लड डोनेट करने जाते हैं। जब हम ब्लड डोनेट करने जाते हैं तो वो लोग हमारा एक टेस्ट करते हैं जिसमें हमें ये पता चलता है कि हमारे ब्लड में कितना हीमोग्लोबिन है, हमारे ब्लड में कितना हीमोग्लोबिन है, ये हमें पता चलता है। अब ध्यान से सुनो, जनरली जो एक नॉर्मल रेंज होती है, एक नॉर्मल रेंज में ये माना गया है कि एक लेडीज में जो हीमोग्लोबिन होता है वो होता है 10 से 12। अगर आपका 10 से ज़्यादा जा रहा है, 10 से कम जा रहा है तो मतलब आपको, आप में खून की कमी है, और अगर 12 से ज़्यादा जा रहा है तो मतलब भाई बहुत अच्छा ही खून है, ठीक है। और जो आपके जेंट्स होते हैं, यानी कि जो मेल्स होते हैं, मेल्स में आपका हीमोग्लोबिन कितना होता है, 13 टू 15 होता है, 13 टू 15 होता है। मतलब अगर 13 से नीचे मेल्स का हीमोग्लोबिन है मतलब उसमें खून की कमी है, और अगर 15 से ऊपर आपका है तो भाई बहुत अच्छी बात है, मतलब आप बहुत अच्छी डाइट लेते हो, बहुत अच्छी आप डाइट लेते हो। तो अगर किसी लेडी का, अगर कोई लेडी ब्लड डोनेट करने गई है और उसका 10 से कम है या 10 भी है, बिल्कुल ही मतलब वो एक सीमा पे खड़ी है कि भाई उसमें से खून निकाल लिया तो कमजोरी आ जाएगी, तो उसका ब्लड डोनेशन नहीं होता। लेकिन अगर किसी का 12 है या 12 से थोड़ा सा ज़्यादा है, जैसे मैं अगर अपनी बात करूं तो सही बताऊं तो मेरे अंदर हीमोग्लोबिन कितना है, 12.7, 12.7, तो लेडीज़ के हिसाब से बहुत ज़्यादा है, लेडीज़ के हिसाब से बहुत ज़्यादा है। मतलब मैं आपको दिखने में दुबली पतली लग रही होंगी बट सच में ब्लड इतना ही है। और मेरा ब्लड ग्रुप भी थोड़ा सा अलग ही है, मेरा ब्लड ग्रुप है ए नेगेटिव, ए नेगेटिव मतलब थोड़ा सा रेयरेस्ट टाइप है, ठीक है। और अगर किसी जेंट्स का, अ, का जो ब्लड है उसमें अगर हीमोग्लोबिन कितना है, अ, 15 है या 15 से थोड़ा बहुत ज़्यादा है, कुछ पॉइंट ऊपर है, तो उसका डोनेशन ले लिया जाता है। कई बार ऐसा भी होता है कि जेंट्स का 14 पे भी ले लेते हैं, 14 पे भी ले लेते हैं। तो ये वो वाला क्राइटेरिया है, ये वो वाला क्राइटेरिया है। तो इसमें ये पूछा गया है कि जो हम ये मानते हैं कि इसमें इतना ग्राम खून है, जो हम बोलते हैं कि इसमें 12 ग्राम खून है, इसमें 13 ग्राम खून है, इसमें 14 ग्राम खून है, इसमें 15 ग्राम खून है, इसमें 16 ग्राम खून है, ये जो ब्लड है ये कितने एमएल, कितने हीमोग्लोबिन एवरी पे ये गिना जाता है? तो ये गिना जाता है 100 पे। ये गिना जाता है कितने पे? 100 पे, 100 पे। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? ये गिना जाता है 100 पे। अब देखो ये रहा, ये इसका क्या है, ये इसका सॉल्यूशन है। पर 100 एम एल ब्लड में आपका कितना हीमोग्लोबिन होना चाहिए? 12 से 16 ग्राम होना चाहिए। देखो मैंने आपको पीछे भी बता दिया है, लेडीज में कितना होना चाहिए, 10 से 12, 10 से नीचे अगर लेडीज गई तो खून की कमी। जेंट्स में कितना होना चाहिए, 13 से 15 या 16 तक, मतलब ऐसे करके। तो जो नॉर्मल एवरेज निकाला जाता है, एवरेज ये बोला जाता है कि एक ह्यूमन के अंदर, एवरेज ये बोला जाता है कि एक ह्यूमन के अंदर 12 से 16 ग्राम खून होना चाहिए, 12 से 16 ग्राम खून होना चाहिए। एक्चुअल में वो खून नहीं है, वो क्या है, वो है हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन। और ये 12 से 16 ग्राम क्या है, हमारा हीमोग्लोबिन है। और इस हीमोग्लोबिन को हम कैसे निकालते हैं, पर 100 एम एल पे आपका इतना होना चाहिए, पर 100 एम एल आपका इतना होना चाहिए। क्लियर है भाई?
क्लियर है भाई? क्लियर है ना? तो पर हंड्रेड एम एल पे आपका कितना होना चाहिए? इतना होना चाहिए। पर हंड्रेड एम एल, पर हंड्रेड एम एल कितना BLOOD होना चाहिए? ट्वेल्व टू सिक्सटीन ग्राम होना चाहिए। ये मैंने कुछ इसमें आपकी इम्पॉर्टेंट वो लिखवाए में है कि ओ टू, मतलब ये मैंने लास्ट में वैसे BLOOD वाली उसमें भी बता दिया था कि जो ऑक्सीजन होता है वो अपने साथ बाइंड करता है प्रोटीन्स को, ठीक है। और ये कौन सा प्रोटीन बाइंड करता है ऑक्सीजन अपने साथ? हीमोग्लोबिन को बाइंड करता है। एक हीमोग्लोबिन अपने साथ जित-, कितने ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल लेके चलता है? तो चार ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल लेके चलता है। एक आरबीसी में अगर हीमोग्लोबिन की बात करें तो एक आरबीसी में कितना हीमोग्लोबिन होता है? टू एटी एम हीमोग्लोबिन होता है। क्लियर है भाई? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following blood group is called the universal receiver. मतलब ऐसा रक्त समूह जो दुनिया में किसी को भी दे सकता है, जो दुनिया में किसी को भी अपना खून दे सकता है। समझ में आया? तो यहाँ पे मुझे आपको एक कॉन्सेप्ट समझाना है, यहाँ पे मुझे आपको एक कॉन्सेप्ट समझाना है। सबसे पहले तो इसका आंसर ही लगा लेते हैं, सबसे पहले तो इसका आंसर ही लगा लेते हैं। Answer is A B positive, answer is A B positive. अब इसको समझते हैं। A B positive can receive blood from any blood group and it and is called the universal receiver. मतलब दुनिया में किसी से भी ये खून ले सकता है। आप ध्यान से आप मेरी बात सुनेंगे। हमारे पास जो BLOOD ग्रुप है वो एक्चुअल में चार प्रकार के होते हैं। एक होता है ए बी, ठीक है, एक होता है आपका ओ, एक होता है ए और एक होता है बी, ठीक है। उसी तरीके से इधर लिखेंगे ए, ए बी, ओ और आपका ए और आपका बी। ये चार तरीके के आपके BLOOD ग्रुप होते हैं, ठीक है। अब इनमें एक चीज का और फर्क पड़ता है कि ये पॉजिटिव चार्ज भी होते हैं और नेगेटिव चार्ज भी होते हैं। पॉजिटिव, पॉजिटिव और ये हैं आपके negative, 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 negative. ध्यान से सुनो, जिनके पास पॉजिटिव चार्ज है, जो पॉजिटिव चार्ज वाले हैं उनके पास एक आर एच फैक्टर होता है। उनके पास क्या होता है? एक R H factor. R H factor का मतलब यहाँ पे आप एक चीज समझोगे सिर्फ सीधी सीधी, आर एच फैक्टर का मतलब है एक एक्स्ट्रा क्वालिटी। आर एच फैक्टर का मतलब है एक एक्स्ट्रा क्वालिटी, एक्स्ट्रा क्वालिटी, एक एक्स्ट्रा क्वालिटी। समझ में आ रहा है? एक एक्स्ट्रा क्वालिटी। तो कौन सा BLOOD किसको हम चढ़ा सकते हैं वो चीज हम समझेंगे। इन सब के पास आर एच फैक्टर है।
इन सब के पास आर एच फैक्टर है और इनके पास आर एच फैक्टर नहीं है, इनके पास आर एच फैक्टर नहीं है। तो ध्यान से देखो, अगर हम ए बी पॉजिटिव की बात करें तो ए बी पॉजिटिव में क्या है, ए है, तो ए बी पॉजिटिव है तो इसके पास आर एच फैक्टर नहीं है, इसके पास है, लेकिन इसमें ये खून चढ़ा सकते हैं, बिल्कुल चढ़ा सकते हैं, तो ये इससे खून रिसीव कर सकता है, ये इससे ब्लड रिसीव कर सकता है। अब ए बी की बात करें, इससे ए बी नेगेटिव से, तो ए बी नेगेटिव से क्या ये ब्लड ले सकता है, बिल्कुल ले सकता है, ए बी नेगेटिव से ब्लड ले सकता है। एक क्वालिटी वो कमी तो है, तो उससे क्या फर्क पड़ता है, उससे कोई फर्क पड़ता नहीं है, ठीक है। ओ पॉजिटिव, अच्छा ये ओ नेगेटिव से ले सकता है तो बिल्कुल ओ नेगेटिव से भी ले सकता है। ये क्या बी नेगेटिव से ले सकता है तो बी नेगेटिव से भी ले सकता है। ये ओ पॉजिटिव ले, से ले सकता है तो ओ पॉजिटिव से भी ले सकता है। ये भी, एक मिनट, ऐसे एरो करके ना आपको समझ में कम आएगा, मैं आपको लिख देती हूँ, मैं आपको ये चीज़ लिख के समझाती हूँ। लिख के कैसे समझाऊंगी कि A B positive, A B positive किस किस से रिसीव करता है, तो ए बी पॉजिटिव जो है वो ओ पॉजिटिव से रिसीव कर सकता है, ए पॉजिटिव से रिसीव कर सकता है, बी पॉजिटिव से, ए बी माइनस से, बी माइनस से, ओ माइनस से और आपका ए माइनस से, सबसे रिसीव कर सकता है ए बी पॉजिटिव। अब ओ पॉजिटिव की बात करते हैं, ओ पॉजिटिव किस किस से रिसीव कर सकता है? ओ पॉजिटिव आपका रिसीव किससे कर सकता है? आपका ओ पॉजिटिव रिसीव कर सकता है ए, एक तो ओ नेगेटिव से, एक तो ओ नेगेटिव से और आपका एक ए पॉजिटिव से, और हाँ एक ए, एक ए बी पॉजिटिव से, इनसे रिसीव कर सकता है। तो उसी तरीके से आपका जो ए पॉजिटिव है वो किससे रिसीव कर सकता है? ए पॉजिटिव रिसीव कर सकता है ए नेगेटिव से, ओ नेगेटिव से और आपका, और आपका ए बी नेगेटिव से और आपका ए बी पॉजिटिव से, हाँ इन्हीं से कर सकता है। उसी तरीके से जो आपका बी पॉजिटिव है, बी पॉजिटिव किसी से, किससे रिसीव कर सकता है? तो बी पॉजिटिव कर सकता है बी नेगेटिव से रिसीव कर सकता है, ए बी नेगेटिव से रिसीव कर सकता है और ओ नेगेटिव से रिसीव कर सकता है, ठीक है। और बी पॉजिटिव रिसीव कर सकता है ए पॉजिटिव से, ठीक है, ये वाले छूट जाएंगे, और ओ पॉजिटिव से भी रिसीव कर सकता है, ठीक है। आग आपकी जो ब्लड ग्रुप होती है उसमें दो चीज़ें मेन होती हैं। सबसे पहले दो चीज़ें होती हैं इसमें, एक तो यूनिवर्सल रिसीवर होता है, यानी कि पूरी दुनिया से खून लेने वाला, कि दूसरे इंसान का कैसा भी ब्लड हो वो चढ़ा दो, वो उसको सूट कर जाएगा, that is A B positive. A B positive दुनिया में किसी से भी खून ले सकता है, ये सर्वग्राही होता है। उसी तरीके से एक यूनिवर्सल डोनर होता है। उसी तरीके से क्या होता है, उसी तरीके से एक होता है यूनिवर्सल डोनर, यूनिवर्सल डोनर।
तो जो यूनिवर्सल डोनर होता है वो दुनिया में किसी को भी खून दे सकता है, और वो कौन है? वो है ओ नेगेटिव। वो कौन है? वो है ओ नेगेटिव। ओ नेगेटिव सबको खून दे सकता है, सबको, चाहे किसी का कोई भी ब्लड, ब्लड ग्रुप हो, ओ नेगेटिव सबको ब्लड दे सकता है। क्लियर है भाई? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following carries blood from the heart to the kidney. ध्यान से सुनो, मतलब कि कौन ऐसी इनमें से है जो हार्ट से, जो क्या करती है, जो हार्ट से ब्लड को लेकर आती है किस तक? किडनी तक। जो हार्ट से ब्लड को कहाँ तक लेकर आती है? किडनी तक लेकर आती है। ये हमारी क्या है? ये हमारी है किडनी। ये हमारी क्या है? किडनी। तो हार्ट से किडनी तक ब्लड कौन लेकर आती है? हार्ट से किडनी तक ब्लड कौन लेकर आती है? रीनल आर्टरीज। रीनल आर्टरीज। ये देखो, ये देखो, हार्ट से कौन लेकर आई? लेकर आने वाली पूछा है। देखो किडनी ने क्या किया, किडनी ने वेस्ट मटेरियल ब्लड को दे दिया अपने अंदर से निकाल के, तो ये ब्लड तो इम्प्योरीफाई हो गया। तो ये तो देखो ध्यान से ये लेके जाने वाली है, लेकिन हार्ट, यहाँ पे हार्ट है, यहाँ पे हार्ट है, तो हार्ट से लाने वाली कौन है? तो हार्ट से लाने वाली कौन है? लाने वाली ये है रीनल आर्टरी। लाने वाली कौन है? रीनल आर्टरी। ये हमारी क्या है? किडनी है। हमारी किडनी कैसी होती है? बीन शेप होती है। अभी हम एक्सक्रीटरी सिस्टम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे हम ब्लड वेसल की बात कर रहे थे तो यहाँ पे रीनल आर्टरी हमें पढ़ना जरूरी था, ठीक है। और जो आपकी किडनी से ब्लड को लेकर जाती है वो कौन सी है? रीनल वेन। और किडनी तक ब्लड लाने वाली कौन सी है? किडनी तक ब्लड लाने वाली है आपकी रीनल आर्टरी। रीनल आर्टरी। क्लियर है भाई? क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। Which part of the body is responsible for the red blood cell? मतलब कि आरबीसी के लिए बॉडी का कौन सा पार्ट है जो रिस्पॉन्सिबल है? रेड ब्लड सेल को बनाने के लिए कौन सा पार्ट रिस्पॉन्सिबल है? तो कल मैंने आपको बहुत चिल्ला चिल्ला के समझाया था, बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन करके बताया था कि that is bone marrow. Bone marrow ही ऐसा है जो आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का निर्माण करता है। आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का निर्माण कहाँ होता है? बोन मैरो में होता है। और आरबीसी और डब्ल्यूबीसी की डेथ कहाँ होती है? तो डेथ होती है आपकी कहाँ पे? स्प्लिन में जाके, प्लीहा में जाके डेथ होती है। क्लियर है ना? क्लियर है भाई? आगे बढ़ते हैं। Who performs the task capturing oxygen in the blood? मतलब अगर आपने मेरी लास्ट की दो क्लासेस कंटेंट वाली देख लिया ना, तो एक भी क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं, एक भी क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं। ये देखो यहाँ पे एक्स्ट्रा पॉइंट मैंने ऐड करवाई मैं, ये देखो।
कौन कैरी करता है? हीमोग्लोबिन। देखो देखो यहीं यहीं से पता चल रहा है। और मैंने कल की क्लास में तो बहुत बहुत मतलब मज़े से बताया था, बहुत मज़े से मैंने आपको सारी चीज़ें समझा दी थी कि क्या होता है कि हमारी जो आरबीसी होती हैं, आरबीसी में क्या होता है? हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन। और हीमोग्लोबिन का काम क्या है? हीमोग्लोबिन का काम है सप्लाई O2। और एक हीमोग्लोबिन क्या करता है? एक हीमोग्लोबिन अपने साथ चार मॉलिक्यूल को बाइंड करके चलता है। क्लियर है? तो answer is, answer is D, answer is haemoglobin. तो ऑक्सीजन को कैप्चर करने का काम कौन करता है? काम कौन करता है? आपका हीमोग्लोबिन करता है। ध्यान से देखो, ये डायग्राम मैंने डलवाया हुआ है। ये ऑक्सीजन है जो लंग्स से आई है, ये हीमोग्लोबिन है, ये हीमोग्लोबिन है। अब हीमोग्लोबिन ने क्या किया, अपने देखो यहाँ पे आपको मेरे हिसाब से विजिबल है नहीं, बट फिर भी मैं एक बार बनाने की कोशिश करती हूँ। देखो यहाँ पे ना ये हीमोग्लोबिन के मॉलिक्यूल्स ऐसे दिख रहे हैं, ध्यान से देखो, ऐसे करके ये हमारी क्या है, ये हमारी रेड ब्लड सेल है। ये रेड ब्लड सेल के अंदर ऐसे करके हीमोग्लोबिन पड़ा हुआ है, ऐसे करके हीमोग्लोबिन पड़ा हुआ है। और ये आपका ब्लू ब्लू कलर का, मतलब ब्लू कलर का ऑब्वियस नहीं है, बस दिखाया हुआ है, ऑक्सीजन आपका आया है। और ये ऑक्सीजन यहाँ पे आके, यहाँ पे आके ये ऑक्सीजन जो है आपका हीमोग्लोबिन ने अपने अंदर ले लिया है, हीमोग्लोबिन ने अपने अंदर ले लिया। यहाँ पे देखो, oxygen bonded with haemoglobin molecules, oxygen bonded with haemoglobin molecules. और यहाँ पे जाके क्या होता है कि oxygen release to tissue cell, मतलब जहाँ पे जिस सेल को पहुंचानी होती है वहाँ पे हीमोग्लोबिन क्या करता है, ऑक्सीजन को छोड़ देता है, ऑक्सीजन को दे देता है। क्लियर है? तो हमारी बॉडी में ट्रांसपोर्ट का काम कौन करता है? ब्लड। इसीलिए ब्लड को क्या कहते हैं? ब्लड कनेक्टिव टिश्यू कहते हैं। अब हमारी बॉडी में सबसे ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन का काम क्या होता है? गैसेस की सप्लाई करना। और गैसेस की सप्लाई करने का काम कौन करता है? आपका आरबीसीज करती हैं, ब्लड में आरबीसीज करती हैं। अब ब्लड में आरबीसीज में ऐसा क्या है जो ऑक्सीजन सप्लाई का काम करता है? तो ऑक्सीजन सप्लाई का काम कौन करता है? ऑक्सीजन सप्लाई का काम आपका कौन करता है? रेड ब्लड cells करती हैं, रेड ब्लड cells. लेकिन इसमें यह पूछा था कि ब्लड में ऐसा कंपोनेंट कौन सा है, तो इसलिए आंसर क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा हीमोग्लोबिन। ये देखो, ये सब कुछ इसके बारे में, हीमोग्लोबिन के बारे में सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। हीमोग्लोबिन रक्त में ऑक्सीजन को कैप्चर करता है, ठीक है। मूल रूप से आरबीसी के अंदर प्रोटीन होते हैं। आरबीसी के अंदर क्या होता है? प्रोटीन्स होते हैं। हीमोग्लोबिन क्या है? हीमोग्लोबिन एक तरीके का प्रोटीन है। हीमोग्लोबिन भी एक तरीके का प्रोटीन है, that is blood protein. Haemoglobin भी क्या है? ब्लड प्रोटीन है, ठीक है। और कोशिकाओं तक ऑक्सीजन को ले जाते हैं। फेफड़ों में कार्बन डाइऑक्साइड भी ले जाते हैं। आपको पता ही है कि वहाँ पे भी आपकी ब्लड वेसल गई हुई थी कैपिलरीज के रूप में, थ्रेड लाइक, और सारी एल्वेलाई से ऐसे चिपकी हुई थी जाला जाला बना के। और वहाँ क्या हो रहा था? वहाँ गैसियस गैसियस एक्सचेंज हो रहा था, गैस का विनिमय हो रहा था, आपका O2 लिया जा रहा था और CO2 दिया जा रहा था। फिर हम क्या करते हैं, एक्सहेल करते हैं और एल्वेलाइज क्या करती हैं, हमारी जो CO2 को इकट्ठा करके रखती हैं वो हम बॉडी से बाहर निकाल देते हैं। तो ऑक्सीजन को बांधते हैं ये कि हीमोग्लोबिन में वही आयरन होता है जो रक्त को उसको लाल रंग देता है। मतलब हीमोग्लोबिन में क्या है, हीमोग्लोबिन जो प्रोटीन है उसमें क्या है, आयरन है, इसकी वजह से ही जो BLOOD है वो रेड कलर का दिखता है, जो BLOOD है वो लाल रंग का दिखेगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। ये देखो क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, the blood vessel that carry blood from the heart to the various part of the body are called. रक्त वाहिकाएं जो हृदय से रक्त को शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाती है उनको क्या कहते हैं? तो ध्यान से आप मेरी बात सुनेंगे। कल मैंने आपको क्या बोला था, मैंने आपको परसों क्या समझाया था, मैंने आपको परसों ये समझाया था कि ये फोर चैम्बर वाला हमारा ऐसे हार्ट होता है, ये फोर चैम्बर वाला हमारा हार्ट होता है। और यहाँ से क्या होता है कि डीऑक्सीजनेटेड BLOOD पहले क्या होता है, पूरी बॉडी से पहले चैम्बर में आता है, पहले चैम्बर से दूसरे चैम्बर में आता है, दूसरे चैम्बर से दोनों लंग्स में चला जाता है, है ना। दूसरे चैम्बर से कहाँ चला जाता है, दोनों लंग्स में चला जाता है। फिर दोनों लंग्स में जाने के बाद वहाँ से BLOOD क्या हो जाता है, प्योरीफाई होता है, और दोनों लंग्स से जो BLOOD है वो पहले चैम्बर में आ जाता है, पहले तीसरे चैम्बर में आता है, तीसरे चैम्बर से चौथे चैम्बर में आ जाता है, और चौथे चैम्बर से आपका BLOOD जो है वो पूरी बॉडी में ऐसे पंप करके और भेज दिया जाता है। इस पंप करने वाली इस पाइप का नाम क्या है, इस पाइप का नाम है अरोटा। और अरोटा क्या है, अरोटा एक प्योर BLOOD कैरी करने वाली, एक pure blood, pure blood carry करने वाली क्या है, आर्टरी। क्या है, pure blood carry, blood carry करने वाली आर्टरी है। इसलिए आंसर क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा आर्टरीज। क्योंकि मैंने बताया है आपको कि हमारी बॉडी में सिर्फ एक ही एक्सेप्शन केस है। हमारी बॉडी में दो तरीके की BLOOD वेसल होती हैं, एक आपकी BLOOD वेन्स होती हैं, एक आपकी BLOOD आर्टरीज होती हैं। तो जो वेन्स होती हैं वो ऑलवेज कैरी करती हैं कैसा, इम्प्योर BLOOD, और जो आर्टरीज होती हैं वो हमेशा कैसा BLOOD कैरी करती हैं, इम्प्योर BLOOD कैरी करती हैं। ठीक है, आर्टरीज हमेशा कैसे करेंगी, प्योर BLOOD कैरी करेंगी, और वेन्स कैसा करेंगी, हमेशा वेन्स हमेशा क्या करेंगी, इम्प्योर BLOOD कैरी करेंगी। लेकिन हमारे बॉडी में एक वेन ऐसी है जिसको क्या कहा जाता है, पल्मोनरी वेन, जो प्योर BLOOD कैरी करती है। वैसे ही हमारी बॉडी में एक आर्टरी ऐसी है जो इम्प्योर BLOOD कैरी करती है, and that is pulmonary artery. Pulmonary artery, clear है? देखो ये मैं आपको सारा समझा चुकी हूँ, बहुत अच्छे से मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। ठीक है, ये आपकी क्या है?
वेना कावा, ये आपकी क्या है, ये आपकी है vena cava. Vena cava, vena cava ने क्या किया है, पूरी बॉडी से इम्प्योर BLOOD लाके इसमें दिया है। फिर ये इम्प्योर BLOOD कहाँ आ गया है, ये इम्प्योर BLOOD उसके बाद कहाँ आया है, फर्स्ट चैम्बर में आया है, फर्स्ट चैम्बर में। फर्स्ट चैम्बर से कहाँ आया है, सेकंड चैम्बर में। सेकंड चैम्बर से कहाँ आया है इम्प्योर BLOOD आपका, ये चला गया है यहाँ पे लंग्स के अंदर। यहाँ पे ये कहाँ चला गया, लंग्स में चला गया, ये लंग्स में चला गया। फिर लंग्स से ये लाया जा रहा है, ये देखो ये लंग्स से लाया गया, लंग्स से लाके ये यहाँ आया, फिर यहाँ से ये ऐसे करके पंप हुआ और पंप करके अपना पूरी बॉडी में सर्कुलेट हो गया। ये प्रोसेस मैंने आपको लास्ट टू लास्ट क्लास में बहुत अच्छे से समझाया है, बहुत बहुत अच्छे से समझाया है, तो आपको वहीं पे सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो गई होंगी। Blood clot is formed because of the presence of certain cells present in blood called. हमने कल भी पढ़ा था कि जो हमारा BLOOD होता है, हमारा जो BLOOD होता है उसमें दो पार्ट होते हैं। पहला पार्ट क्या होता है, पहला पार्ट होता है प्लाज्मा जो कि होता है 55%, और दूसरा पार्ट क्या होता है, दूसरा पार्ट होता है 45%, and that is blood corpuscles, that is blood corpuscles, corpuscles. अब ब्लड कॉर्पसल्स में हमारे पास तीन चीज़ें थी। पहली क्या थी, आरबीसी, दूसरी क्या थी, डब्ल्यूबीसी, और तीसरी क्या थी, तीसरी थी प्लेटलेट्स। तीसरी क्या थी, प्लेटलेट्स। आरबीसी का काम क्या है, आरबीसी का काम है सप्लाई O2, ऑक्सीजन की सप्लाई करना। डब्ल्यूबीसी का काम क्या है, मेंटेन इम्यूनिटी, इम्यून सिस्टम को मेंटेन करना बॉडी में। और प्लेटलेट्स का काम क्या है, repair blood, blood vessels, repair vessels और क्लॉटिंग, और क्लॉटिंग। ये दो काम किसके हैं, ये काम आपके हैं प्लेटलेट्स के। तो आंसर क्या आना चाहिए, आंसर इज प्लेटलेट्स। कि हमारी बॉडी में जो ब्लड क्लॉटिंग होती है, जो ब्लड क्लॉटिंग होती है, जो रक्त का थक्का बनता है, जो रक्त का थक्का बनता है वो BLOOD के किस कंपोनेंट के कारण बनता है, तो वो बनता है आपका प्लेटलेट्स यानी कि कणिकाओं के कारण। और इसका पूरा प्रोसेस मैंने आपको प्लेटलेट्स वाले में समझाया था। ये देखो ध्यान से, ये क्या है, हमारी एक नॉर्मल ब्लड, ब्लड वेसल है। फिर हमें बाई चांस क्या हो गया, एकदम से इंजरी हो गई। फिर यहाँ पे आपको ये, ये देखो ब्लैक ब्लैक स्पॉट मैं बना रही हूँ, ये ब्लैक ब्लैक स्पॉट वाली आपको क्या दिख रही है, प्लेटलेट्स दिख रही हैं। फिर ये प्लेटलेट्स क्या करेंगी, यहाँ जाके इस जख्म पे जाके एकदम सारी ऐसे बैठ जाएंगी और इसको भरने की क्या करेंगी, कोशिश करेंगी, इसको भरने की कोशिश करेंगी। और फिर हमारा जो खून है वो बहना बंद हो जाएगा। और जैसे ही हमारा खून बहना बंद होगा, हमारा खून जम जाएगा। मतलब क्या हो गया है, मतलब कि हमारी क्या हो गई है, ब्लड क्लॉटिंग हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which component of blood fights against the germs entering into the human body.
अब देखो ध्यान से, मैंने अभी अभी बताया है, अभी अभी मैंने आपको क्या बताया कि हमारे BLOOD में दो चीज़ें होती हैं, 55% प्लाज्मा होता है, 45% ब्लड कॉर्पसल्स होती हैं। ब्लड कॉर्पसल्स में तीन चीज़ें होती हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स। आरबीसी क्या करती हैं? सप्लाई करती हैं O2 का, कैसे? हीमो, हीमोग्लोबिन के थ्रू, हीमोग्लोबिन के थ्रू। और दूसरा क्या है? डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी क्या करती है? इम्यूनिटी बढ़ाती है। इम्यूनिटी बढ़ाने का मतलब क्या है? इम्यूनिटी का मतलब है प्रतिरक्षा तंत्र स्थापित करती है। प्रतिरक्षा तंत्र स्थापित करने का मतलब क्या है कि कोई भी फॉरेन एंटीजन, कोई भी फॉरेन एंटीजन बॉडी में एंटर ना करे, मतलब कि कोई भी वायरस, कोई भी बैक्टीरिया बॉडी में एंटर ना करे। तो इसका आंसर क्या हो सकता है, खुद सोच के देखो। एंटरिंग जर्म्स, जर्म्स की बात हो रही है, मतलब कोई फॉरेन एंटीजन हमारी बॉडी में एंटर करने की कोशिश कर रहा है, तो आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा डब्ल्यूबीसी, श्वेत रक्त कणिकाएं, वाइट ब्लड कॉर्पसल्स। समझ में आ गया? आगे चलते हैं। Which of the following has two chambered heart? इनमें से किसके पास जो है वो चार चैम्बर हार्ट, दो चैम्बर हार्ट होता है, ये पूछा गया। इसकी मैंने आपको पूरी लिस्ट लिखवाई थी जब आपकी कंटेंट वाली क्लास हुई थी। जो ह्यूमन बींग्स होते हैं यानी कि जो मैमल्स होते हैं उनके पास चार चैम्बर हार्ट होता है। आपको पता ही है, हम इतनी देर से, अभी इतनी देर से चिल्ला चिल्ला के पढ़ रहे हैं कि हमारे पास चार चैम्बर होते हैं। कौन कौन से? Right atrium, right ventricle, left atrium और आपका लेफ्ट वेंट्रिकल, मतलब कि आपका बायां अलिंद, बायां दायां निलय और आपका दायां अलिंद और बायां निलय, ऐसे करके होते हैं। चार चैम्बर हमारे पास होते हैं, ठीक है, ये पूछा गया। तो मनुष्य के पास, ह्यूमन बीइंग के पास कितने आपके चैम्बर हुए? चार हुए। अब स्पैरो यानी कि पक्षी के पास कितने चार चैम्बर हुए? चार हुए। मंकी भी क्या है? मैमल है, तो चार हुए। फिशेस क्या है? फिशेस क्या है आपकी? फिशेस है आपकी मछलियां पानी में रहने वाली हैं, ठीक है। उनके पास क्या होता है? गिल्स होते हैं। तो इनके पास क्या होता है? इनके पास टू चैम्बर हार्ट होता है। तो आंसर तो डी आ जाएगा हमारा, लेकिन फिर भी हम एक बार अपनी जो प्रीवियस लिस्ट है उसको रिवाइज कर लेते हैं। और ये लिस्ट मैंने आपको लिखवाई थी कि जो फिश होती हैं, जो आपका मत्स्य वर्ग होता है, उसके पास हार्ट के चैम्बर कितने होते हैं? दो होते हैं। जो एम्फीबियन होते हैं, एम्फीबियन माने उभयचर जो होते हैं, उसके पास हार्ट के चैम्बर कितने होते हैं? तीन होते हैं। रेप्टाइल्स, रेप्टाइल यानी कि जो सरीसर्प होते हैं, उसके पास हार्ट के चैम्बर कितने होते हैं? तीन होते हैं। मैमल्स यानी कि स्तनधारी, स्तनधारी में हार्ट के चैम्बर कितने होते हैं? चार होते हैं, चार होते हैं। एवीज, एवीज, एवीज मतलब पक्षी, पक्षी के पास हार्ट के चैम्बर कितने होते हैं? पक्षी के पास हार्ट चैम्बर चार होते हैं। और आपका कॉकरोच के पास हार्ट के चैम्बर कितने होते हैं? कॉकरोच के पास हार्ट के चैम्बर तेरह होते हैं। आज का हमारा पहला सवाल था कॉकरोच के पास कितने हार्ट के चैम्बर होते हैं। क्लियर है भाई? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which chamber of the human heart gets oxygen rich blood from the lungs? बहुत ही आसान सवाल है, बहुत ही आसान सवाल है।
इसमें ये पूछा गया है कि हार्ट का कौन सा चैम्बर ऐसा है, हार्ट का कौन सा चैम्बर ऐसा है जो क्या करता है, जो क्या करता है, जो आपका ऑक्सीजनेटेड रिच ब्लड कैरी करता है। हार्ट का कौन सा चैम्बर, हार्ट का कौन सा चैम्बर आपका ऑक्सीजन वाला ब्लड कैरी करता है, ऑक्सीजन ब्लड कौन से चैम्बर में होता है, ये क्वेश्चन इसमें पूछा गया है। तो देखो ध्यान से देखो, ये हमारा हार्ट है। अब मैंने आपको बताया है कि ये तो पहले वाला है, ये तो फर्स्ट है। फर्स्ट में तो क्या होगा कि पूरी बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लाके इसमें डाला जाएगा, ये फर्स्ट चैम्बर हो गया। अब ये सेकंड चैम्बर हो गया, इसमें आता है, ये भी प्योर इम्प्योर ब्लड है। अब ये इम्प्योर ब्लड आपका हार्ट के पास चला जाएगा। अब प्योरीफाई ब्लड होके हार्ट के पास से जब आता है तो आपका कहाँ आता है, तो आपका आता है वो थर्ड चैम्बर में, थर्ड चैम्बर में आता है। And third chamber is left atrium, third chamber is left atrium. Left मतलब कि आपका बायां, बायां, बायां अलिंद, बायां अलिंद, ठीक है। तो बायां अलिंद इसका बिल्कुल राइट आंसर आ जाएगा। और आंसर देखते हैं हमारा, आंसर है हमारा बायां अलिंद, बायां अलिंद यानी कि एक मिनट, सॉरी सॉरी, दायां अलिंद, दायां अलिंद। ऑप्शन ऊपर नीचे लगा दिए हैं भाई बच्चों, ऑप्शन ऊपर नीचे लगा दिए हैं। आंसर है हमारा left atrium, left atrium is the right answer. ये देखो, मैं भी सोचूं क्या गड़बड़ हो गई, ये ऑप्शन नीचे लगा दिया है, तो हिंदी में आएगा आपका बायां अलिंद, ठीक है। सही, सही कर रहे थे हम, सही कर रहे थे, टाइपिंग थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी, कोई बात नहीं भाई, कभी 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 हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash carries oxygenated blood from the lungs to the heart. बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सवाल है। इसमें पूछा है कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लंग्स से, फेफड़ों से ऑक्सीजन युक्त रक्त को हृदय तक कौन लेकर जाती है? तो हृदय तक कौन लेकर जाती है? आपको पता ही है कि इसका आंसर क्या आएगा, इसका आंसर आएगा पल्मोनरी वेन, इसका आंसर आएगा फुफ्फुस धमनी, क्योंकि ये वही, एक मिनट, हिंदी में गलत लिखा हुआ है, हिंदी में गलत लिखा है थोड़ा सा, पल्मोनरी वेन, यहाँ पे एक्चुअली में क्या आएगा, वो कैसे मैं इरेज करूं, रुको रुको रुको, काम करते हैं यहाँ पे काट के लिख देते हैं, और तो क्या ही कर सकते हैं, है ना।
यहाँ पे आएगा शिरा, यहाँ पे क्या आएगा? शिरा आएगा, फुफ्फुस शिरा, फुफ्फुस शिरा। और ये वही है जो मैं एक्सेप्शन केस आप लोगों को हमेशा बताती हूँ कि हमारी पूरी बॉडी में जो वेन्स होती हैं वो हमेशा कैसा ब्लड कैरी करती हैं, वो हमेशा कैरी करती हैं इम्प्योर ब्लड। लेकिन हमारी पूरी बॉडी में सिर्फ एक ही आपकी वेन ऐसी है जो प्योर ब्लड कैरी करती है, and that is pulmonary vein. और ये कौन सी वेन है आपकी, समझाती हूँ एक बार मैं हार्ट से आपको। पीछे वाला हार्ट देते हैं, लेते हैं, इसमें तो आपको नहीं समझ में आएगा, एक सेकेंड, डायग्राम ये रहा, इस वाले हार्ट से आपको समझ में आएगा। इसमें देखो आपका, ये देखो, ये क्या है, ये है आपकी पल्मोनरी वेन। ये क्या है आपकी, ये है आपकी पल्मोनरी वेन। और देखो ये रेड कलर की है, रेड कलर की है मतलब इसने ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी किया हुआ है। और ये कहाँ से आती है, ये आपके लंग्स से होकर आती है और लंग्स से होकर आपकी प्योर ब्लड कैरी करके आती है। क्लियर है भाई? अब हम आगे बढ़ते हैं। कौन से सवाल पे थे हम लोग? यहाँ पे थे, ये हमारा हो गया था। आगे चलते हैं। Which cell in our body are popu-, uh, popularly called soldiers of human body? अब कितनी बार बताऊं कि सोल्जर्स ऑफ ह्यूमन बॉडी कौन सी है? मतलब जिसने कंटेंट पढ़ा है ना उसका एक भी क्वेश्चन नहीं गया होगा, गारंटी है। जिसने कंटेंट पढ़ लिया उसका एक भी क्वेश्चन नहीं गया होगा। क्लियर है? ठीक है। तो आपका इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आएगा डब्ल्यूबीसी, यानी कि व्हाइट ब्लड सेल, सफेद रक्त कणिकाएं। सफेद रक्त कणिकाएं हैं जो सोल्जर हैं, जो हमारी बॉडी में इम्यून सिस्टम एक्टिवेट करती हैं, प्रतिरक्षा तंत्र स्थापित करती हैं और हमारी बॉडी में कोई भी फॉरेन एंटीजन एंटर ना करे इस चीज़ का ध्यान रखती हैं। फॉरेन एंटीजन का मतलब है कि बाहर से कोई वायरस, कोई बैक्टीरिया, कोई फंगस जो है हमारे उसमें, हमारे उसमें ना करे, मतलब एंटर हमारी बॉडी में ना करे। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान कौन रखती है? इस चीज़ का ध्यान रखती है आपकी डब्ल्यूबीसी। अगले सवाल पे बढ़ते हैं। Which of the following gases reduce the oxygen carrying capacity of the blood? तो आंसर इसका क्या आएगा? आंसर इसका सुनो ध्यान से एक बार। पहले मैं आपको ये देखती हूँ आपके कितने क्वेश्चन रहते हैं। हम एक बार ये लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर आप, म-, मैं आपको फिर पिछ-, अ, पीछे वाला क्वेश्चन समझाती हूँ। The process of blood clotting is called. तो ब्लड क्लॉटिंग जब होती है तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? उस प्रोसेस को क्या कहते हैं?
उस प्रोसेस को कहते हैं कोगुलेशन यानी कि स्कंदन। उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? कोगुलेशन यानी कि स्कंदन। ध्यान से सुनो क्या होता है। हमारा जब ब्लड ब्लड जो है वो फ्लो करता है, हमारा जब ब्लड जो है वो फ्लो करता है तो हमारा ब्लड उस टाइम पे पॉजिटिव चार्ज होता है। हमारा ब्लड उस टाइम पे क्या होता है? पॉजिटिव चार्ज होता है। आपने देखा होगा कि नाई वाई क्या करता है, नाई वाई ना आप अपने पास पोटाश अलम रखता है, मतलब कि फिटकरी रखता है। वो फिटकरी क्यों रखता है कि जैसे ही वो जैसे बना रहा है, दाढ़ी वाड़ी किसी की बना रहा है, तो अगर उस पर कट लग जाता है तो वो उस पर फटाफट उस कट पे क्या करता है, फिटकरी लगा देता है और आपका ब्लड जो है वो तुरंत रुक जाता है। ब्लड ऐसे तुरंत क्यों रुकता है? क्योंकि जब ब्लड फ्लो करता है तो वो पॉजिटिव चार्ज होता है और पॉजिटिव चार्ज पे फिटकरी लगा दी उसने नेगेटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज पे फिटकरी लगा दी उसने नेगेटिव चार्ज, और इस वजह से ब्लड जो है वो रुक गया। चार्ज के कॉम्बिनेशन से ब्लड क्या हो गया? ब्लड हो गया न्यूट्रल, यानी कि ब्लड क्या हो गया? ब्लड हो गया उदासीन। अब ब्लड पॉजिटिव चार्ज नहीं है। इसी प्रोसेस को क्या कहते हैं? इसी प्रोसेस को कहते हैं कोगुलेशन। कोगुलेशन यानी कि स्कंदन, मतलब जमना, मतलब जमना। स्कंदन उसी को कहेंगे जब आपके पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज आपस में मिलकर न्यूट्रल हो जाएंगे, उसी को स्कंदन कहते हैं। क्लियर है भाई? अब हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज का, इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखो, which of the following gases reduce the oxygen carrying capacity of the blood. इसका पहले हम कुछ कॉन्सेप्ट समझेंगे, पहले हम इसका कुछ कॉन्सेप्ट समझेंगे। पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। हमारी छठी या सातवीं क्लास में एक, एक एग्जाम्पल आता है, सारे बच्चों की बुक में होता है एक एग्जाम्पल कि जो अंगीठी वाला एग्जाम्पल आता है, एक अंगीठी वाला, कि कभी भी सर्दी में अंगीठी जलाकर बंद कमरा करके नहीं सोना चाहिए, है ना। बहुत सारे ऐसे केसेस भी आते हैं सर्दियों में, जो गांव वाँव का माहौल होता है, जिन लोगों को नॉलेज इतनी ज़्यादा नहीं है, तो वहाँ से ऐसे केसेस भी आते हैं। हम न्यूज़पेपर में आप पढ़ते भी हो, खबर भी पढ़ते हो कि जो लोग हैं वो अंगीठी जला के अपने कमरे में सो गए बंद कमरा करके, और सुबह देखा तो पूरा परिवार मर चुका है, मतलब जा चुका है, वो है ही नहीं, मतलब उनके सांस वास कुछ नहीं चल रहा है, वो चले गए हैं। तो ऐसे जो केसेस होते हैं वो क्यों होते हैं? वो इसलिए होते हैं कि जब हम सांस लेते हैं ना, जब हम सांस लेते हैं, जब हम सांस लेते हैं तो हमारे जो सांस है, हमारी सांस में क्या है, जब हम सांस लेते हैं तो हमारे ब्लड में क्या है, हीमोग्लोबिन। और आपको पता है कि हीमोग्लोबिन क्या करता है, हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को कैरी करके चलता है, हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को कैरी करके चलता है। लेकिन हीमोग्लोबिन के पास एक क्वालिटी है और वो क्वालिटी ही हमारे लिए खतरनाक है। वो क्वालिटी ये है कि अगर आप एन, किसी एनवायरनमेंट में हो और उस एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन भी है और उस एनवायरनमेंट में कार्बन मोनोक्साइड भी है, तो आपका जो हीमोग्लोबिन है वो कार्बन मोनोक्साइड को ज़्यादा पसंद करता है।
है ना। तो आपका जो हीमोग्लोबिन है वो कार्बन मोनोक्साइड को ज़्यादा पसंद करता है, ये ऑक्सीजन के साथ बाउंड नहीं बनाता, कार्बन मोनोक्साइड के साथ अपना कॉम्बिनेशन बना लेता है और पूरी बॉडी में ऑक्सीजन की जगह कार्बन मोनोक्साइड सप्लाई कर देता है। अब कार्बन मोनोक्साइड क्या है? कार्बन मोनोक्साइड एक टॉक्सिक आपकी गैस है, एक जहरीली गैस है, और जब एक जहरीली गैस पूरी बॉडी में फैल जाएगी तो हमारी पूरी बॉडी की जो cells हैं वो मरना शुरू हो जाएंगी और हमारी सांस हो जाएगी बंद, है ना, और हम बोल जाएंगे टै। इसीलिए अंगीठी जला के बंद कमरे में नहीं सोना चाहिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? इस क्वेश्चन का आंसर आएगा carbon monoxide, carbon monoxide. Clear है भाई? आई होप सारे बच्चों को आज की क्लास बहुत बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। ठीक है भाई, थैंक यू सो मच आज की क्लास में प्रेजेंट होने के लिए। और नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं हम। हमारा BLOOD वाला टॉपिक ख़त्म हो गया है, अब हम एक्सक्रीटरी सिस्टम के साथ मिलेंगे और एक्सक्रीटरी सिस्टम में ही में भी हम ऐसे ही करेंगे, कंटेंट करेंगे, PYQ करेंगे, और जो कंटेंट मुझे लगेगा कि जहां PYQ के अंदर ही मैं कंटेंट करा सकती हूँ तो वहाँ मैं आपको अलग से कंटेंट नहीं कराऊंगी, वहाँ मैं आपको PYQ में ही कंटेंट देने की कोशिश करूँगी। ठीक है भाई, तो thank you so much, next class में मिलते हैं।